हाय फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र कुमार पांडे, आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASS में। गैस में जैसा कि आप लोग को आज इस वीडियो में जानने वाले हैं upbte की कॉपी किस प्रकार से लिखती है। अब बात किया जाए जैसा कि आप लोग को वहाँ पे इस पे डिपेंड नहीं करता है आप किस सेमेस्टर में हैं, first semester, second semester, third, fourth, fifth, six, यानी आप किसी भी सेमेस्टर में किस प्रकार से कॉपी लिखते हैं। आज मैं ऐसे टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाला हूं जो खुद ना खुद मजबूर कर देगा आपको एग्जामिनर नंबर देने में। तो बात किया जाए जैसा कि आप लोग को मैंने एक चीज़ में और आप लोग को रिपीट करना चाहता हूं कि जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था मैकेनिकल फिफ्थ सेमेस्टर की किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ, अगर किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ लेना चाहते हैं तो जल्द से जल्द आप लोग कांटेक्ट कर लीजिए। कहने का मतलब है कि सारे सब्जेक्ट का पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया गया, मतलब पीडीएफ तैयार गया है, और साथ में आप लोग को लेक्चर्स भी मैंने पूरे सिलेबस का, पूरे चैप्टर का लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिया है। ठीक है, अगर आप लेक्चर्स भी देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसकी भी लिंक दे दी है सारे सब्जेक्ट की, आप जाके वहां पे वॉच कर सकते हैं, वहां पे किसी प्रकार की समस्याएं नहीं उत्पन्न होने वाली है। अब बात किया जैसा कि आप लोग को पीडीएफ का, तो पीडीएफ जैसा कि आप लोग को मैंने बताया था उसका पेमेंट वगैरह कितना है, तो एक सब्जेक्ट का कितना बताया था मैंने, थर्टी नाइन रुपीज़ बताया था। ठीक है, कितना, थर्टी नाइन रुपीज़। तो अगर आप थर्टी नाइन रुपीज़ में कुछ भी नहीं है, अगर आप थर्टी नाइन रुपीज़ अगर आप ले भी लेते हैं तो एग्ज़ाम बाद आपको खुद ना खुद समझ में आएगा कि मैंने पीडीएफ लिए लिया, लिया तो सही किया या फिर गलत किया। बात किया जाए जैसा कि आप लोग को पीडीएफ के बारे में, तो पीडीएफ पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग है सारा क्वेश्चन, और काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। और साथ में आप लोग को जिस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामिनर में, मैं कल से स्टार्ट करने वाला हूँ। साथ में जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस पेज से किस लेवल पर क्वेश्चन अब की बार आने वाला है, इन सभी टॉपिक के बारे में आप लोग को नेक्स्ट क्लासेस में डिस्कशन करेंगे। चलिए बात करें आप लोग को upbte के किस प्रकार से आपको कॉपी लिखनी है, किस प्रकार से उसमें क्वेश्चन आने वाला है, और किस प्रकार से अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो किस प्रकार से उस क्वेश्चन को लिखना है, तो इनके बारे में देखेंगे। चलिए सबके पहले आपको देखना, सबसे पहले सबका टॉपिक क्वेश्चन क्या होता है कि यूपी bteup copy कैसे लिखिए। मीन्स कहने का मतलब है कि जो आप एग्जाम सेंटर पे जाते हैं तो एग्जाम सेंटर पे सबसे बड़ा क्वेश्चन बनता है कि bteup copy कैसे लिखे, मतलब किस प्रकार से हम कॉपी लिखें कि जो एग्जामिनर ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षित होकर हमें फुल मार्क्स देने की कोशिश करे। तो बात किया जाए जैसा कि आप लोग को, तो यहाँ पर आप लोग को दो तीन चीज़ें बहुत मिस्टेक करते हैं को स्टूडेंट, यानी पहला एग्जाम्पल क्या होता है कि सबसे पहले क्या होता है टॉपिक आपका जो ऊपर आता है डिस्क्रिप्शन में आप लोग को नेम वगैरह फिल करने के लिए, तो वहाँ पे आप लोग को बिल्कुल भी ध्यान देनी चाहिए, बिल्कुल भी ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप लोग को अगर किसी भी प्रकार के काट पीट कर देते हैं, मतलब किसी प्रकार की अगर आप नाम वगैरह लिखने नाम वगैरह है, ठीक है, अपना नाम वगैरह भर दीजिए, रोल नंबर वगैरह, ठीक है, साथ में आप लोग को एनरोलमेंट नंबर वगैरह और सब्जेक्ट वगैरह, ठीक है, डेट कोड वगैरह, टाइम वगैरह, कितने जितने भी टॉपिक देखना है उसको सही रूप से पूर्ण रूप से फिल कर देना। अगर आपको नहीं आ रहा है तो जो भी आप लोग को एग्जामिनर मतलब कहने का मतलब गाड़ी वाले होंगे टीचर, उनसे आप डिस्कशन कर लीजिए, वो बिल्कुल भी नहीं कुछ बोलेंगे। मगर सबसे पहले आपका डिपेंड करता है कि आपके पहले वाले पेज पर किस प्रकार से आपको भरे हैं, ठीक है, सभी टॉपिक को। तो आप लोग को एकदम विश्वास, कहने का मतलब है पूर्ण रूप से देख लेना है किस प्रकार से हम भर रहे हैं, बिल्कुल गलतियां ना करें, ठीक है। सबसे पहले सावधानी इस प्रकार से समझें। अब बात किया जाए जैसा कि आप लोग को क्वेश्चन के बारे में, अगर कभी-कभी क्या होता है कि कोई भी सब्जेक्ट का क्वेश्चन आता रहता है, ठीक है, आता रहता है, तो क्या करते हैं हम सबसे पहले क्वेश्चन को उठाते हैं और क्वेश्चन उठाते वक्त तुरंत लिखते वक्त चले जाते हैं। तो आप लोग को बिल्कुल भी ऐसा कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले क्या करना है, आपको क्वेश्चन पेपर को क्या करना है, पढ़ना है, ठीक है। पढ़ने के बाद आप लोग को जो भी प-, पांच खंड होते हैं, ठीक है, पांचों खंडों को पूर्ण रूप से पढ़ लेना और पांचों खंड में से कौन सा खंड आप लोग को सबसे ज़्यादा आ रहा है, मतलब किस खंड को सबसे ज़्यादा आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो बात किया जाए जैसे कि आप लोग को उसमें कितने खंड होते हैं, मतलब पांच खंड होते हैं। अब पांच खंड में से तीन तीन क्वेश्चन करने होते हैं, मतलब पांच खंड होते हैं और पांचों खंड में से तीन तीन क्वेश्चन दिए होते हैं, जिसमें आपको अटेंड करने होते हैं दो क्वेश्चन। अब बात किया जाए जैसा कि आप लोग को, अब पांचों खंड में से एक, दो, तीन, चार और पाँच, अब आप पांचों में से क्या होता है, अगर आपको दूसरा वाला खंड आ रहा है, पूर्ण रूप से आ रहा है, तो दूसरा वाला खंड आप उठा लीजिए प्रश्नोत्तर नंबर दो का, ठीक है। अब दो का उठा लीजिए, फिर उसमें का और खा करना है और गा है, ठीक है। अगर आप का, खा, गा तीनों क्वेश्चन में आप दो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तभी उस क्वेश्चन को उठाइए। पहला क्वेश्चन आप सॉल्व कर लीजिए, फिर उसके बाद दूसरे का खा वाला क्वेश्चन उठाइए, ठीक है। अगर खा वाला नहीं आ रहा तो गा वाला उठा लीजिए। दूसरा क्वेश्चन दूसरे खंड का पूरा पूर्ण रूप से समाप्त हो जाए तब आप ती-, कोई दूसरा खंड उठाइए। दूसरा क्वेश्चन का पूरा दो क्वेश्चन अटेंड हो गया, फिर उसके बाद आप तीसरा, चौथा, पांचवा कोई भी उठा सकते हैं। बात किया जाए, एक चीज़ आप लोग को सीरियल वाइज रखना है, ठीक है। इससे क्या होता है कि एग्जामिनर क्या करता है कि सबसे पहले देखिए, कहने का मतलब खंड आप उठाए, खंड का पहला क्वेश्चन कर लीजिए, दूसरा क्वेश्चन कर लीजिए। इससे आप लोग को एग्जामिनर के दिमाग में बैठ जाता है कि हाँ बंदे को टैलेंट है और किसी भी क्वेश्चन को लिख सकता है इधर उधर। तो कहने का मतलब है आप लोग लिख लीजिए। फिर उसके बाद कभी-कभी कोई स्टूडेंट करते हैं दूसरे का खंड इधर छोड़ दिए, फिर उसके बाद नहीं आ रहा दूसरा टॉपिक उठा लिए, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है, ठीक है। एग्जामिनर के दिमाग में ऐसा टॉपिक बढ़ जाता है कि बच्चे को कुछ नहीं आ रहा है, केवल घुमा फिरा को मुझे चकराना चाहता है, मतलब नंबर लेना चाहता है। तो कहने का मतलब है आप लोग बिल्कुल भी ऐसी गलतियां बिल्कुल नहीं करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए आप लोग को तो सबसे पहले आपको कॉपी में किस प्रकार से लाइन वगैरह मारनी है, तो यहाँ पे बात किया जाए जैसा कि आप लोग को कभी-कभी कोई बच्चे क्या होते हैं, तो ये आपकी कॉपी है, ले लिया जाए आपकी ये कॉपी है, ठीक है। अब कॉपी में क्या करते हैं, पहले एक साइड कर लेते हैं, ठीक है, जो भी करना होता है गैपिंग, और फिर उसके बाद इस साइड भी कर लेते हैं। आपको बिल्कुल ऐसा नहीं करना है, केवल एक साइड आप लोग को लाइन मारनी है, केवल एक साइड में, और एक साइड में और ऊपर की एक लाइनिंग, ठीक है। बिल्कुल भी इस प्रकार से आप लोग करना है, बॉर्डर नहीं बनाना है, ठीक है। आप लोग को साड़ी का किनारा इस प्रकार से डिजाइनिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। कॉपी लिख रहे हैं वहाँ पे, तो कॉपी को विशेष ध्यान दें, ठीक है। बात किया जैसे कि आप लोग को दो लाइन आगे मारनी है, फिर उसके बाद ऊपर एक लाइन, और लिखने के बाद आप लोग को यहाँ पे बात किया जाए जैसे आप लोग को किस प्रकार से प्रश्नोत्तर नंबर छोड़ेंगे। अगर आपके पास दो स्केच हैं, ठीक है, तो आप लोग दो स्केच का यूज़ करें, ठीक है। बात किया जैसा कि आप लोग को प्रश्नोत्तर नंबर, प्रश्नोत्तर नंबर वन का का, ठीक है, ये का छोड़ लिए, फिर उसके बाद वन का खा पहले कंप्लीट हो गया, फिर उसके बाद अगर दूसरा क्वेश्चन आता है तो दूसरे प्रश्नोत्तरी को उठा लीजिए। अब बात किया जाए कि आप लोग को किस प्रकार से क्वेश्चन लिखना है, तो पहले आप क्वेश्चन लिखे। अब क्वेश्चन में क्या है, किस प्रकार से क्वेश्चन, मशीन क्या है, मशीन के बारे में संक्षिप्त वर्णन कीजिए। सबसे पहले कौन सी टॉपिक, कौन सी हेडिंग छोड़नी पड़ेगी आप लोग को, मशीन, ठीक है। आप मशीन के बारे में आप लिखिए, ठीक है। फिर उसके बाद लिखने के बाद क्या करें, लिखने के बाद आपको उसके प्रकार, उसके संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, तो उस प्रकार से लिखते हो चले जाइए। और लिखने के बाद जहाँ आपका क्वेश्चन क्या होता है, समाप्त होता है, समाप्त तो होने के बाद उसमें कुछ ना कुछ गैपिंग कर दें। मतलब कहने का मतलब है अगर आपका यहाँ क्वेश्चन समाप्त होता है तो इतनी ज़रूर गैपिंग करें। कहने का मतलब इतनी ज़रूर गैपिंग, गैपिंग करें। क्यों गैपिंग करें, तो कहने का मतलब है अगर आपका एक क्वेश्चन का नंबर आकर आपको देता है, पाँच नंबर का क्वेश्चन है और पाँच क्वेश्चन नंबर दे दिया गया और लिखने के बाद आपको यहाँ पे दे दिया गया और एग्जामिनर वहाँ पे काफ़ी कई सारी कॉपियाँ चेक करनी होती है, तो मार्क्स को क्या करते हैं, जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी में क्या करते हैं, मिलाते जोड़ते चले जाते हैं और बाद में क्या आपके अक्षरों पर लिख दिया गया तो कभी कभी वो देखता नहीं है और दे, नहीं देखता है तो क्या होता है, आपका मार्क्स क्या होता है, छूट जाता है, जिससे आपकी बैक लग जाती है और फिर उसके बाद आप रीचेक करवाते हैं और रीचेक करवाने के बाद आप लोग को कॉपी फिर नंबर मिल जाता है। कहने का मतलब है आप लोग ये चीज़ विशेष ध्यान दीजिए। कहने का मतलब क्वेश्चन आपका समाप्त हो गया, क्वेश्चन समाप्त होने के बाद थोड़े तो थोड़ी गैपिंग कर दीजिए, वहाँ पे आप लोग का नंबर ले लिया जाएगा और नंबर लिख दिया जाएगा। नंबर लिखने के बाद जब ऐड होगा उसे साफ साफ रूप से दिखेगा। तीसरा टॉपिक क्लियर हुआ। तीसरा टॉपिक क्लियर होने के बाद आप लोग को क्या करना है, सबसे पहले सबसे पहले जब आप लोग को पूरी कॉपी क्या हो कंप्लीट हो जाए, कंप्लीट होने के बाद आप लोग को एनरोलमेंट नंबर वगैरह लिख लेना है। लिखने के बाद आपको नंबर वगैरह, मोबाइल नंबर तो बिल्कुल मत रखना क्योंकि अगली बार आप पूरा नतीजा देख चुके हैं, ठीक है। इससे आप लोग बिल्कुल सतर्क रखिए, मोबाइल नंबर तो बिल्कुल मत लिखना, ठीक है। अब बात किया जाए जैसे कि आप लोग को यहाँ पे किस प्रकार से आपको क्वेश्चन पूर्ण रूप से आ भी रहा है या फिर नहीं आ रहा है। नहीं आ रहा क्वेश्चन तो क्या करेंगे, तो कहने का मतलब है अगर कोई भी क्वेश्चन नहीं आ रहा तो क्वेश्चन का केवल एक मेन हेडिंग उठा लीजिए किस प्रकार से, जैसे कि आप लोग को डिजाइन क्या होता है, डिजाइन के बारे में संक्षिप्त वर्णन कीजिए।
अब आपको डिजाइन के बारे में बिल्कुल कुछ भी नहीं पता है, तो डिजाइन क्या है, अगर मशीन डिजाइन है तो मशीन मतलब मशीन के बारे में ही डिजाइन पूछेगा, किस प्रकार से उसका डिजाइन की जाती है, किस प्रकार से उसका उद्देश्य किया गया, तो आप डिजाइन से रिलेटेड ले लीजिए, डिजाइन से रिलेटेड ले लीजिए, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग लिखता, लिखना हुआ स्टार्ट कर दीजिए। कहने का मतलब है जो टॉपिक है उसी से रिलेटेड लिखिए, भले भी आप लोग को रट्टू विज्ञान नहीं याद करना, बल्कि रट्टू चीज़ें नहीं लिखनी है, और रट्टू चीज़ें लिखेंगे तो आप एग्जाम सेंटर में ज़रूर से ज़रूर भूल जाएंगे। ठीक है, अगर आप लोग को इतने टॉपिक, इतने टॉपिक को पूर्ण रूप से याद रखते हैं तो I hope कि यहाँ पे आप लोग को एग्जाम सेंटर एग्जामिनर 100% से और एक मजबूरन आपको 50 में 50 नहीं देगा, तब फिर बताना। आप लोग एक बार ज़रूर ऐसा रूल फॉलो करिए जो मैं आज बता रहा हूँ। ठीक है, तो बस गाइस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।